Hey everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानेंगे BCOC 135 के लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से है, जो इम्पोर्टेंट है और आने वाले एग्जाम के लिए जो ना इम्पोर्टेंट साबित हो सकता है। इसलिए इन सभी सवालों को आप कंप्लीट कर लीजिए ताकि एग्जाम में आपको दिक्कतें ना आए। क्लियर? ये सभी क्वेश्चन जो ना सबके सब क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से पूछा गया और मैंने बता भी दिया है कौन से ईयर में पूछा गया है, इसलिए इनको कंप्लीट कर लीजिएगा। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे कि आज का ये सेशन जो है BCOMG प्रोग्राम से है और इससे पहले जो BCOC 132 और वन थर्टी थ्री के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पोस्ट है, उनका प्लेलिस्ट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उनसे भी देख के कंप्लीट कर लीजिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी की परिभाषा दीजिए। सॉरी, टाइपिंग थोड़ा मिस्टेक है। कंपनी की परिभाषा दीजिए और कंपनी के संदर्भ में, जैसे कि दो क्वेश्चन पूछा गया है, कंपनी के संदर्भ में ही स्वतंत्र विधिक और अस्तित्व और शाश्वत, शाश्वत अधिकार से आप क्या समझते हैं, शाश्वत अधिकार से आप क्या समझते हैं और स्वतंत्र विधिक अस्तित्व से आप क्या समझते हैं। मतलब ये, ये जो है ना कंपनी, कंपनी से संबंधित जो है ऐसे पूछा गया था। ये जुलाई 2020 में और दिसंबर 2020 में पूछा गया है, ऐसे ही सेम टू सेम पूछा गया था क्वेश्चन। क्लियर? इसलिए इसको कंप्लीट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रविवरण के अर्थ और महत्व का वर्णन कीजिए और प्रविवरण में मिथ्या कथन के लिए कौन उत्तरदायी होते हैं इसका भी उल्लेख कीजिए। ये जुलाई 19 में और दिसंबर 20 में पूछा गया है। क्लियर? नेक्स्ट है, पार्षद सीमा नियम क्या होता है, इसके विभिन्न खंडों का वर्णन कीजिए। ये दिसंबर 2020 में पूछा गया है। और क्वेश्चन नंबर 4, निदेशक कौन बन सकता है, निदेशकों के दायित्वों की चर्चा कीजिए। ये क्वेश्चन देखिए जुलाई 18 में, जुलाई 19 में और दिसंबर 20 में पूछा गया। मतलब कि लगभग हर ईयर में पूछा गया। जुलाई 18 में पूछा, 19 में पूछा और 20 में पूछा। हो सकता है एक ऑलरेडी 21 में तो एग्जाम नहीं के बराबर हुआ था, तो हो सकता है कि आपके एग्जाम जो मतलब 22 में पूछा जा सकता है, इसलिए इसको कंप्लीट कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, शेयरों को जब्त करने की विधि की व्याख्या कीजिए, जब्ती के प्रभाव का भी उल्लेख कीजिए। मतलब कि ऐसे सेम टू सेम क्वेश्चन पूछा गया है जुलाई 2019 में, दिसंबर 2020 में। शेयरों को जब्त करने की विधि की व्याख्या कीजिए और जब्ती के प्रभाव का भी उल्लेख कीजिए। Clear? Next question, question number 6, company के विघटन तथा कंपनी के समापन में क्या अंतर है। कंपनी के विघटन तथा कंपनी के समापन में क्या अंतर है और समापन के लिए याचिका कौन प्रस्तुत कर सकता है, इसके बारे में बताना है, संक्षिप्त में वर्णन करना है। ये जुलाई 2020 में और दिसंबर 2020 में पूछा गया है।
Next question, question number seven, आंतरिक प्रबंध के सिद्धांत का वर्णन करें, इस सिद्धांत के अपराधों को भी और स्पष्ट करें, सॉरी स्पष्ट होगा। ये जुलाई 2018 में और दिसंबर 2020 में पूछा गया है। क्लियर। इसलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निगमन का आवरण क्या है? ऐसी किन्हीं चार परिस्थितियों की व्याख्या कीजिए जिनके अंतर्गत यह आवरण हटाया जा सकता है। ये जुलाई 2018 में पूछा गया था। Clear. Next question, question number nine, संस्थापन प्रलेख या तो उसी में सीमा नियम क्या है ये से पूछा जाएगा। संस्थापन प्रलेख या सीमा नियम क्या है, इसके विभिन्न खंडों की व्याख्या करें। ये जुलाई 2018 में पूछा गया था। Next question, question number ten, quorum की परिभाषा दीजिए और उनके विषय में कानूनी प्रावधानों को स्पष्ट करें। क्लियर। और नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, क्वेश्चन नंबर अलेवन, कंपनी सचिव की स्थिति की विवेचना कीजिए। कंपनी सचिव की स्थिति की विवेचना कीजिए। ये जुलाई 2018 में और 20 में पूछा गया था। हो सकता है कि 22 में, मतलब दो साल का गैप है तो हो सकता है कि आपको 22 में पूछा जा सकता है, इसलिए इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, निजी कंपनी की परिभाषा दीजिए और सार्वजनिक कंपनी और निजी कंपनी में अंतर बताइए। यह निजी कंपनी के बारे में बताना है, उसके बाद सार्वजनिक कंपनी जो होती है और निजी कंपनी के बीच अंतर बताना है। ये जुलाई 2018 में पूछा गया था। और नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर नियम क्या है? अंतर नियम और सीमा नियम में अंतर स्पष्ट करें। क्लियर। ये 18 में पूछा गया और 20 में पूछा गया जुलाई में। उसका next question, question number 14, debenture क्या है? कंपनी कितने प्रकार की डिवेंचर जारी कर सकती है, इसके बारे में बता दीजिए आप। Next question, question number 15, share तथा डिवेंचर और शेयर तथा शेयर वारंट में क्या अंतर है? ये सभी के सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के हैं। सॉरी, इसमें थोड़ा मेंशन नहीं किया गया है, ये सब के सब प्रीवियस ईयर से लिया गया है, ठीक है, इसलिए सब के सब इंपॉर्टेंट हो सकता है। Next question, question number 16, share हस्तांतरण तथा शेयर प्रेषण में अंतर स्पष्ट करें। Clear. Next question, question number 17, निदेशकों की, की कानूनी स्थिति की विवेचना कीजिए। ये जुलाई 2018 में पूछा गया था। Next question, question number 18, company की सभा कितने प्रकार की होती है और वैध सभाओं के आवश्यक लक्षणों का उल्लेख कीजिए। ये जुलाई 2018 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, किन परिस्थितियों में किसी व्यक्ति की कंपनी की सदस्यता समाप्त हो जाती है? इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए, इसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 है। जैसे कि गाइज आप सबों के लिए एफसीस इतनी सब इतनी हेल्प कर ली, इतनी मेहनत कर रही है, प्लीज़ थोड़ा सा आप सभी सपोर्ट करें, सपोर्ट दिखाएं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए।
क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। और एक बात, आप सभी हमारे टेलीग्राम चैनल में ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन हो जाइए, ज़रूर से ज़रूर, क्योंकि एग्जाम से पहले और भी क्वेश्चन अपडेट कर सकते हैं हम लोग। ये सभी सफिशियंट नहीं है और हो सकता है कि आपके एग्जाम से पहले कुछ और क्वेश्चन अपडेट हो, इसलिए आप सभी जो है टेलीग्राम चैनल में हमारे साथ जुड़े रहिए और वहाँ एक्टिव रहिए। जो भी नोटिफिकेशन आएगी वहाँ अपलोड हो जाएगी। क्लियर? चलिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है ये शॉर्ट में पूछा गया था, उसी को बताएं, टिप्पणी करें, ठीक है, इसके बारे में बताना है। जैसे कि ओ इसमें मेंशन नहीं किया गया किसमें, सॉरी कोई दिक्कत नहीं है, ये सभी के सभी प्रीवियस ईयर में पूछा गया, ठीक है। जैसे कि ये शक्ति बाध्यता का सिद्धांत, इसके बारे में टिप्पणी करना है। बी में है निजी कंपनी, सी प्रविवरण, इससे पहले भी आ गया था, उसके बाद इसमें भी इंपॉर्टेंट है, ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट, आप देख जरूर से जरूर देखिएगा। ये संक्षिप्त में जो जितना भी है, देखिए मैंने लगभग कितना, एक सेकेंड आपको पूरा दिखा देता हूँ, एच तक, एच तक मैंने ये सभी के सभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप सब कुछ जरूर से जरूर देख के जाना। आपको इस संक्षिप्त में मतलब शॉर्ट वाला में जो ना देखने के बाद आपको लॉन्ग में भी इजी लगेगा, इसलिए इसको देख के जाना है, ठीक है। अब डी में है विशेष प्रस्ताव, ई वार्षिक साधारण सभा, एफ प्रवर्तक, जी शेयरों का अभिरसन, उसके बाद एच शेयरों का परेशान। ये सभी के सभी जो इम्पोर्टेंट है, आप इसको ज़रूर से ज़रूर देख लीजिए। और ये जो है शॉर्ट में टिप्पणी करेंगे जैसे मैं पूछा गया है और आपको भी पूछा जा सकता है, इसलिए इसको कंप्लीट कीजिए। जैसे कि आज टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन मतलब नाइन्टी क्वेश्चन और ये फाइव सिक्स जो है टिप्पणी शॉर्ट में जो पूछा गया है उसको दिए हैं, जो इम्पोर्टेंट है आपके लिए। इस सभी के सभी सवाल ज़रूर से ज़रूर देखिए और आप सभी के सभी जो है ना असाइनमेंट क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर देख के जाएं, ज़रूर से ज़रूर आपके सिलेबस में कुछ तो हेल्प ज़रूर होगा किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके, क्योंकि असाइनमेंट क्वेश्चन जो है आपके सिलेबस से ही पूछा जाता है। ऐसा नहीं है कि सिलेबस से बाहर का क्वेश्चन असाइनमेंट क्वेश्चन में पूछा जाए, ऐसा नहीं होता है। इसलिए आप सभी जो है ना सब सब्जेक्ट के असाइनमेंट क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर देख के जाएँ। उसमें भी कभी-कभी जो है असाइनमेंट क्वेश्चन से भी एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए आप उसको भी देख लीजिएगा और उससे आपको समझ भी आ जाएगा किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। क्लियर? I hope कि आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे और आप लोग ज़रूर से ज़रूर इससे मेरी बातों को मानेंगे और हमारे साथ ज़रूर से ज़रूर जुड़े रहेंगे। और जो भी नोटिफिकेशन आएगी हम लोग हमारे साथ मतलब जुड़े रहने पर आपको मिल जाएगी। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर से ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर।